नमस्कार, मैं वैभव आपका अपने चैनल Nib-N-Nob पर स्वागत करता हूं। ये चैनल 10th, 11th और 12th क्लास के मैथमेटिक्स सब्जेक्ट को डेडिकेटेड है। अगर आपको मेरा काम pasand aye तो share karen, क्योंकि मेरा motto ही है QualityEducationSabkaAdhikar। और अगर आप सारे सिलेबस को कवर करना चाहते हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके सारे मेरी क्लासेस अटेंड कर सकते हैं। अब आप Nib-N-Nob को इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए आज का लेक्चर शुरू करते हैं।
स्टूडेंट्स, आज हम शुरू करेंगे चैप्टर तुम्हारा chapter number 4 quadratic equations. Punjabi में इसको कहते हैं दो घाती समीकरण। दो घाती मतलब जिसकी पावर 2 हो। quadratic equation मतलब जिस इक्वेशन में वेरिएबल की पावर 2 रहे, और वो किस टाइप की होगी देखो, a x square plus b x plus c is equal to zero, जहाँ पर ए, बी और सी कोई भी रियल नंबर हो सकते हैं, लेकिन ए जो है वो ज़ीरो के बराबर नहीं हो सकता अगर ये quadratic equation है, क्योंकि quadratic equation की शर्त यही है कि जो वेरिएबल है हमारा चल वेरिएबल x, उसकी बड़ी से बड़ी पावर 2 हमें दिखनी चाहिए, सबसे बड़ी पावर 2 होनी चाहिए और वो दिखनी भी चाहिए। ये ना हो कि यहाँ पे ज़ीरो आ जाए तो सिर्फ यही दो टर्म्स रह जाएं। हाँ, ये दोनों ज़ीरो हो सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। जैसे मान लो, अ, three x square plus two x plus one is equal to zero, ये एक quadratic equation है। फिर मान लो हमारे पास आ जाए four x square plus x is equal to zero, ये भी quadratic equation है। और अगर मैं कहूँ five x square is equal to zero, ये भी quadratic equation है। क्यों? क्योंकि एक्स का स्क्वायर दिखाई दे रहा है हमको। वेरिएबल एक्स हो, एम हो, यू हो, टी हो, कुछ भी हो सकता है, लेकिन एक्स की जगह मतलब कोई भी चीज़ हो सकती है, इनमें से कोई भी सिंबल यूज़ हम कर सकते हैं, लेकिन उसकी पावर 2 ज़रूर दिखनी चाहिए हमको, तभी हम कहेंगे कि वो quadratic equation है, वरना वो quadratic equation नहीं मानी जाएगी। तो quadratic equation के बारे में तुम्हें पता लग गया किसे कहते हैं। अब हम चलते हैं सीधा एक्सरसाइज 4.1 पे। तो एक्सरसाइज 4.1 का पहला क्वेश्चन मैं लिख रहा हूँ। ये है क्वेश्चन नंबर 1 एक्सरसाइज 4.1 का, check whether the following are quadratic equations. तो उसमें पहला जो, अ, हमारा पार्ट है वो है x plus one whole square is equal to two x minus three. इस क्वेश्चन का मतलब ये है कि हमने चेक करना है कि यहाँ पे जो ये इक्वेशन दी है वो quadratic equation है या नहीं है।
तो इसको अब ब्रैकेट को खोल के ही पता चल सकता है, ऐसे तो पता चलेगा नहीं, तो ब्रैकेट को खोलो, ए प्लस बी का होल स्क्वायर, देखो मैं यहाँ फार्मूला लिख रहा हूँ, ए प्लस बी का होल स्क्वायर का फार्मूला तुम्हें पता है, A square plus B square plus two A B, ये फार्मूला होता है। मैं यही फार्मूला यहाँ लगा रहा हूँ, X square plus one plus two X, ठीक है स्टूडेंट्स, इज इक्वल टू, यहाँ भी ब्रैकेट खोल दो, टू एक्स माइनस सिक्स, तो दोनों तरफ टू एक्स है वो कैंसिल हो गया, ये सिक्स इस तरफ आ गया, तो आ गया हमारे पास x square plus one plus six is equal to zero, तो इक्वेशन बन गई x square plus seven is equal to zero. तो बिल्कुल स्टूडेंट्स ये एक quadratic इक्वेशन है, क्योंकि यहाँ पे एक्स का स्क्वायर हमें दिखाई दे रहा है, तो ये quadratic इक्वेशन बन गई। अब इसका सेकेंड पार्ट क्या कहता है, सेकेंड पार्ट में हमें दिया हुआ है x square minus two x is equal to minus two bracket में और फिर अगले ब्रैकेट में थ्री माइनस एक्स। तो इसमें भी हम ब्रैकेट खोलेंगे। अब लेफ्ट हैंड साइड पे तो x square minus two x है, राइट हैंड साइड पे माइनस टू और थ्री मल्टीप्लाई होके बन जाएगा माइनस का सिक्स, फिर माइनस टू और प्लस माइनस का एक्स हो जाएगा प्लस टू एक्स। ठीक है स्टूडेंट्स, ये प्लस टू एक्स बन गया। अब इनको इस तरफ ले आओ, तो x square minus two x minus two x plus का सिक्स इक्वल टू ज़ीरो। ये सिक्स इस तरफ आके प्लस का बन गया और ये टू एक्स इस तरफ आके माइनस का बन गया। तो ये क्या बना, x square minus four x plus six is equal to zero. तो ये बिल्कुल एक quadratic इक्वेशन है। तो तुमने यहाँ क्या लिखना है, yes this is quadratic equation. हम ये लिख भी देते हैं, चलो yes comma this is quadratic equation, मतलब हाँ ये एक दो घाती समीकरण है। और यहाँ पे भी ऐसे ही लिखेंगे, yes this is a quadratic equation, ये एक quadratic इक्वेशन है, ये एक दो घाती समीकरण है। चलो अब थर्ड पार्ट देखें इसका। थर्ड पार्ट में हमें दे रखी है equation x minus two bracket x plus one is equal to, again bracket start, x minus one x plus three. तो ये ब्रैकेट्स हमें खोलने पड़ेंगे। तो ब्रैकेट खोले हमने, एक्स स्क्वायर, फिर एक्स को वन से किया प्लस एक्स, फिर माइनस टू को एक्स से किया माइनस टू एक्स, फिर माइनस टू को वन से किया minus two is equal to, फिर ये एक्स को इस एक्स से किया एक्स स्क्वायर, फिर एक्स को थ्री से मल्टीप्लाई किया प्लस थ्री एक्स, फिर माइनस वन को एक्स से किया माइनस एक्स और माइनस वन को थ्री से किया माइनस थ्री।
तो अब देखो स्टूडेंट्स, एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कैंसिल हो गया, यहाँ पे क्या बन गया, माइनस का x minus two is equal to, इस तरफ क्या बन गया, टू एक्स माइनस थ्री। देख रहे हो students, x minus two x is minus x minus का टू, फिर three x minus x two x minus का थ्री। तो इस टू एक्स को इधर लाएंगे तो minus x minus two minus two x plus का थ्री। हम जब इसको दोनों टर्म्स को इक्वल टू के इस तरफ ले गए तो दोनों की साइन चेंज हो गए, तो ये क्या बन गया, minus x minus two x minus three x minus two plus three plus का one is equal to zero. तो अब ये quadratic equation है कि नहीं, तुम बताओ। मैंने क्या बताया था, quadratic equation कब होती है, जब हमें x का स्क्वायर दिखाई दे, लेकिन यहाँ पे x का स्क्वायर दिख ही नहीं रहा हमें, तो हम कहेंगे no, this is not a quadratic equation. ये एक quadratic equation यही नहीं है, नहीं, ये एक दो घाती समीकरण नहीं है। तो चलो अगले पार्ट की तरफ चलते हैं। ये है फोर्थ पार्ट क्वेश्चन का, x minus three into two x plus one is equal to x into x plus five. तो ब्रैकेट खोलेंगे, x into two x two x square, x into one plus x minus three into two x minus six x minus three into one minus three equal to x into x x square x into five plus five x. अब ये दो टर्म्स इस तरफ लेके आएंगे हम, तो two x square x minus six x minus five x हो गया, माइनस थ्री, ये चीज़ तो पहले ही थी, minus x square minus five x is equal to zero. तो two x square minus x square कितना रह गया, x square minus five x minus five x minus का टेन एक्स और माइनस का three is equal to zero. तो बताओ स्टूडेंट्स, ये एक quadratic equation है कि नहीं है? बिल्कुल ये एक quadratic equation है। तो हम कहेंगे yes, this is a quadratic equation. तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन सॉल्व। तो इसी तरह तुमने बाकी भी करने हैं। क्वेश्चन नंबर ये फिफ्थ पार्ट, सिक्स्थ पार्ट तुम स्टूडेंट्स अपने आप कर सकते हो। मैं ऐसा करता हूँ, एक पार्ट और करा देता हूँ इस क्वेश्चन का, और वो है एट्थ पार्ट।
एट्थ पार्ट करते हैं हम। एट्थ पार्ट में कहा हुआ है x cube minus four x square minus x plus one is equal to x minus two whole cube. अब देखने को तो ये एक्स क्यूब लग रहा है, लेकिन एक्स क्यूब रहेगा कि कैंसिल होगा, ये ये वाला ब्रैकेट खोलने के बाद ही पता चलेगा हमको। तो x cube minus four x square minus x plus one is equal to, अब यहाँ पे ए माइनस बी के होल क्यूब का फॉर्मूला लगेगा, और वो क्या होता है, a cube minus b cube minus three a b into a minus b, ये होता है। तो यही मैं लगाऊंगा, एक्स क्यूब माइनस टू का cube eight minus three into a into b यानी three into x into two, तो सिक्स एक्स आ गया और एक्स माइनस टू आ गया। तो अगला स्टेप लिखा मैंने, x cube minus four x square minus x plus one is equal to x cube minus eight minus six x square, देखो सिक्स एक्स को एक्स से मल्टीप्लाई और फिर माइनस, फिर ये माइनस है तो प्लस हो गया, प्लस ट्वेल्व एक्स। तो ये आ गया हमारे पास क्यूब खोल के। तो देखो एक्स क्यूब से एक्स क्यूब कैंसिल हो गया, क्या रह गया हमारे पास, देखो minus four x square minus x plus one. अब इन टर्म्स को भी मैं दूसरी तरफ लेके जाऊंगा तो इन सब की साइन चेंज हो जाएगी, plus eight plus six x square minus twelve x equal to zero. तो सबसे पहले स्क्वायर की टर्म देखते हैं, फोर एक्स स्क्वायर माइनस का और सिक्स एक्स स्क्वायर प्लस का, यानी सिक्स माइनस फोर हो जाएगा टू एक्स स्क्वायर। फिर एक्स की टर्म्स देखते हैं, माइनस एक्स और माइनस ट्वेल्व एक्स, माइनस का थर्टीन एक्स। फिर कांस्टेंट टर्म्स हैं वन प्लस एट यानी प्लस का nine is equal to zero. तो बताओ स्टूडेंट्स, ये बनी ना एक quadratic equation, तो हम लिखेंगे yes this is a quadratic equation, ये एक दो घाती समीकरण है। और अगर एक्स क्यूब की टर्म बीच में रह जाती तो ये quadratic equation ना होती, ये क्यूबिक इक्वेशन हो जाती। तो इस तरह से क्वेश्चंस हमारे हैं। एक्सरसाइज 4.1 का क्वेश्चन नंबर 1 हमने सॉल्व कर लिया। तो अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर 2 पर। तो ये है स्टूडेंट्स हमारा question number 2, represent the following situations in the form of quadratic equations. जैसे हमने पिछले चैप्टर में कुछ स्टेटमेंट सम्स में लीनियर इक्वेशंस बनाई थी, यहाँ पर हम वैसे ही स्टेटमेंट सम में quadratic इक्वेशन बनाएंगे। तो हमें कहा गया है कि यहाँ पर जो सिचुएशन दी है, जो हिसाब किताब दिया है, उससे हमने एक quadratic इक्वेशन बनानी है।
तो उसके लिए जो पहली सिचुएशन हमें दी है फर्स्ट पार्ट क्वेश्चन का, वो क्या है? The area of rectangular plot. एक रेक्टेंगुलर प्लॉट है, मतलब एक आयताकार जमीन का टुकड़ा है, उसका एरिया कितना है? Area of rectangular plot is 528 metre square, इतना एरिया है उसका। The length of the plot is, अब ध्यान से देखना students, the length of the plot is one more than twice its breadth. जो प्लॉट की लंबाई है वो उसकी चौड़ाई से, ब्रेड्थ से, ब्रेड्थ के ट्वाइस से यानी डबल से एक ज़्यादा है, one more, one more than twice. One more than twice का मतलब है दुगने से एक ज़्यादा। जैसे कि पाँच का दुगना होता है दस और दस से एक ज़्यादा होता है ग्यारह, तो ग्यारह जो है वो पाँच के दुगने से एक ज़्यादा है। तो यहाँ पे लेंथ जो है, लंबाई, वो चौड़ाई से, ब्रेड्थ से कितनी ज़्यादा है? ब्रेड्थ की दुगना करो उसको और एक प्लस कर दो, उतना हमारी लेंथ है प्लॉट की। We need to find the length and breadth of the plot. तो इसको ऐसा करते हैं, थोड़ा डायग्राम से समझने की कोशिश करते हैं अलग से। देखो, एक प्लॉट है हमारे पास, ऐसा आयताकार प्लॉट है, उसकी अगर उसका एरिया कितना दे रखा है हमको, एरिया दे रखा है 528 मीटर स्क्वायर। अब मीटर में है तो इसका मतलब हमारी लेंथ और ब्रेड्थ, लंबाई चौड़ाई भी हम मीटर में ही लेके चलेंगे। तो अगर उसकी ब्रेड्थ चौड़ाई x मान ले हम, x मीटर, तो लेंथ कितनी है? हमें कहा था one more than twice, double से एक ज़्यादा। तो पहले x का डबल करो यानी टू से मल्टीप्लाई करो, फिर उसमें एक प्लस कर दो। देखो one more than two x double, तो ये हमारा जो है आ, क्या बन गई, हमारी बन गई लेंथ। तो लेंथ और ब्रेड्थ हमारे पास आ गई, एरिया हमें दिया हुआ है। तो हम एक और बात जानते हैं कि एरिया होता क्या है, फॉर्मूला क्या है, लंबाई गुणा चौड़ाई, यानी कि लेंथ मल्टीप्लाई ब्रेड्थ। तो इसका मतलब 528 किसके बराबर आ जाएगा, two x plus one multiply x. तो ये quadratic equation बनेगी स्टूडेंट्स, और वहीं हमारा क्वेश्चन खत्म होगा। हाँ, इसको हम इस फॉर्म में नहीं छोड़ेंगे, थोड़ा सॉल्व करके छोड़ेंगे। तो चलो क्वेश्चन को देखते हैं। अब हम, हम लिखेंगे सॉल्यूशन में, let breadth of plot, plot की चौड़ाई, ज़मीन के टुकड़े की चौड़ाई हमने x मीटर मान ली। तो therefore इसलिए लेंथ ऑफ प्लॉट क्या हो जाएगी, लेंथ ऑफ प्लॉट हो जाएगी two x plus one metre. साथ में एक और चीज़ दी हुई है, ये भी also area of plot, plot का एरिया भी दिया हुआ है 528 मीटर स्क्वायर। तो एरिया ऑफ प्लॉट वैसे क्या होगा, लंबाई गुणा चौड़ाई, यानी टू एक्स प्लस वन गुणा एक्स जो है वो 528 के बराबर आना चाहिए। तो ब्रैकेट खोल दो, two x square plus x is equal to five hundred twenty eight, और हमारी quadratic इक्वेशन फॉर्म हो रही है, देखो अब two x square plus x minus five twenty eight is equal to zero. तो यहाँ पे क्वेश्चन हो गया ख़त्म, क्योंकि हमें क्वेश्चन में क्या कहा था, देखो represent the following situations in the form of quadratic equation. हमने quadratic इक्वेशन के तौर पर इस सिचुएशन को सिर्फ represent करना है, दर्शाना है, तो हमने वो दर्शा दिया। ये quadratic इक्वेशन इस सिचुएशन को दर्शा रही है। तो क्वेश्चन का आंसर आ गया। चलो अब अगला क्वेश्चन देखें स्टूडेंट्स। ये है हमारा क्वेश्चन नंबर टू का second part. The product of two consecutive positive integers is 306, we need to find the integers. तो इसको भी थोड़ा सा पहले हम समझ लें क्वेश्चन को अलग से। चलो, हमें कहा गया है कंसेक्यूटिव पॉजिटिव इंटीजर्स, तो हमारे पास वर्ड कौन-कौन से हैं, एक तो है पॉजिटिव इंटीजर्स और फिर एक वर्ड है कॉन्जिक्यूटिव। पॉजिटिव इंटीजर्स कौन से होते हैं, उसके लिए हमें पता करना पड़ेगा कि इंटीजर्स कौन से होते हैं। इंटीजर्स होती हैं संपूर्ण संख्याएं, यानी कि minus three, minus two, minus one, zero, one, two, three and so on. ये पूरा का पूरे नंबर जो हैं ये इंटीजर्स कहलाते हैं। अब अगर मैं सारे के सारे ये छोड़ दूं, सिर्फ ये ले लूं, तो ये कहलाते हैं पॉजिटिव इंटीजर्स। तो समझ में आ गया स्टूडेंट्स, पॉजिटिव, पॉजिटिव का मतलब है ज़ीरो से बड़े इंटीजर। ज़ीरो जो है वो पॉजिटिव में नहीं आता, ना ही नेगेटिव में आता है, क्योंकि ज़ीरो का कोई साइन नहीं होता। तो पॉजिटिव इंटीजर यानी ज़ीरो से बड़े इंटीजर, तो यही है सिर्फ। तो इनको हम एक और नाम से भी जानते हैं, प्राकृतिक संख्याएं, नेचुरल नंबर्स। नेचुरल नंबर्स भी तो यही हैं। तो पॉजिटिव इंटीजर कहें चाहे नेचुरल नंबर कहें, बात एक ही है। अब बात आ जाती है कंसेक्यूटिव पे कि ये कंसेक्यूटिव क्या है। कंसेक्यूटिव का मतलब होता है कोई भी दो लगातार, जैसे वन और टू कंसेक्यूटिव हैं, टू और थ्री कंसेक्यूटिव हैं, थ्री और फोर कंसेक्यूटिव हैं, टेन इलेवन कंसेक्यूटिव हैं, लेकिन ट्वेल्व और फिफ्टीन कंसेक्यूटिव नहीं है। तो कंसेक्यूटिव नंबर्स कौन से होते हैं? नेचुरल नंबर्स या कह लो कि इंटीजर्स में ही ऐसा होता है। कंजक्टिव की बात करते हैं हम, तो कंजक्टिव पॉजिटिव इंटीजर्स इस टाइप के होंगे। तो अगर तुम एक नंबर को x मान लेते हो तो दूसरा या तो x माइनस वन होगा या x प्लस वन होगा, मर्जी है तुम्हारी, जैसे मर्जी कर लो। X और x माइनस वन और x और x प्लस वन, ये इसका जोड़ा भी कंजक्टिव का है और इसका जोड़ा भी कंजक्टिव का ही है। तो हम माइनस अपने पास से लेना पसंद नहीं करते, हम, हमें माइनस से उतना प्यार नहीं है जितना प्लस से प्यार है, है ना स्टूडेंट्स। तो x और x प्लस वन हमारे कंजक्टिव इंटीजर्स हो गए। अब तुम खुद देख लो, x को वन रखोगे तो वन और टू आ जाएगा, वन प्लस वन। फिर x को अगर टू रखोगे तो टू और थ्री आ जाएगा, टू प्लस वन, तो कंजक्टिव इंटीजर्स ही आएंगे इस तरह से। तो आई थिंक ये समझ गए होगे तुम। तो अब हम क्वेश्चन को लिखते हैं, किस तरह से represent करना है कॉपी पे फेयरली, वो हम सीखते हैं। हम लिखेंगे let the two positive integers be, मान लो दो पॉजिटिव इंटीजर्स, पॉजिटिव इंटीजर्स यानी कि धनात्मक संपूर्ण संख्यावां, दो धनात्मक संपूर्ण संख्यावां हन x अते x plus one. Let the two positive integers be x and x plus one. अब क्वेश्चन में क्या कहा हुआ है, product of integers is 306। Product का मतलब होता है मल्टीप्लाई, अगर इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दें तो 306 आ जाता है। तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, क्वेश्चन के हिसाब से x गुना x प्लस वन जो है वो 306 आ जाएगा। तो ब्रैकेट खोल दिया, x स्क्वायर प्लस x, ये ब्रैकेट खोला और 306 को इधर ले आए, माइनस तीन सौ छः इज इक्वल टू जीरो, तो ये आ गया हमारा आंसर। देखो कितना आसान था। चलो थर्ड पार्ट करें। ये है स्टूडेंट्स हमारा क्वेश्चन नंबर टू का third part. Rohan's mother is 26 years older than him. Rohan की मदर रोहन से 26 साल बड़ी है। The product of their ages, यानी कि उन दोनों की एजेस को अगर मल्टीप्लाई करें, कब, थ्री इयर्स फ्रॉम नाउ, मतलब तीन साल बाद अगर उनकी एजेस को हम जो भी नंबर होंगे मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या आएगा, from now will be 360। Product of their ages three years from now will be 360। We would like to find Rohan's present age. Rohan की प्रेजेंट एज हमने निकालनी है, तो हम रोहन की एज को ही एक्स मानेंगे ऑब्वियसली। तो चलो क्वेश्चन को पहले अलग ढंग से समझ लेते हैं। मान लो रोहन की एज जो है वो x है, तो उसकी मदर की एज कितनी हो जाएगी? क्वेश्चन में कहा गया है कि वो 26 साल बड़ी है, तो x प्लस ट्वेंटी सिक्स। अब तीन ईयर के बाद क्या होगा, रोहन की एज क्या हो जाएगी तीन साल बाद, x प्लस थ्री, और मदर की एज कितनी हो जाएगी तीन साल बाद, x प्लस ट्वेंटी नाइन, इसमें थ्री ऐड हो जाएगा, तो इन दोनों नंबरों का मल्टीप्लाई कितना हो जाएगा, थ्री सिक्सटी। तो उससे हमें quadratic equation मिल जाएगी। तो चलो क्वेश्चन को ज़रा ठीक ढंग से represent करते हैं हम। हम कहेंगे let Rohan's present age is equal to x years, therefore mother's present age, 26 साल बड़ी है ना मदर उससे, तो x प्लस ट्वेंटी सिक्स हो जाएगा। अब हम कहेंगे आफ्टर थ्री इयर्स, तीन साल बाद, Rohan's age is equal to x plus three years, तीन साल बाद थ्री ऐड हो जाएगा, और मदर्स एज कितनी हो जाएगी, अब इसमें भी तीन जोड़ दो, x प्लस ट्वेंटी नाइन ईयर्स। और क्वेश्चन में कहा गया है कि तीन साल बाद product of their ages will be three sixty, यानी कि ये दोनों नंबर एजेस के अगर मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री सिक्सटी आ जाएगा। तो according to question x plus three into x plus twenty nine is equal to three sixty. तो इनको मल्टीप्लाई कर देते हैं। देखो x x से मल्टीप्लाई हुआ x square plus x twenty nine से मल्टीप्लाई हुआ twenty nine x plus three into x से मल्टीप्लाई हुआ three x plus twenty nine into three करते हैं। देखो तो मैं यहाँ थोड़ा रफली कर लेता हूँ, ट्वेंटी नाइन इंटू थ्री कितना आ जाएगा, three nine the twenty seven, two carry over, three to the six, six में टू ऐड किए एट, तो एट्टी सेवन आ गया, तो यानी कि एट्टी सेवन। और थ्री सिक्सटी को इस तरफ ले आए तो minus three sixty is equal to zero. तो हमारे पास इक्वेशन क्या बन गई, x square plus twenty nine plus three कितना हो गया, thirty two x minus three sixty में से एट्टी सेवन माइनस कर देते हैं, थ्री सिक्सटी माइनस एट्टी सेवन, तो टेन में से सेवन गए थ्री, ये बचा था फाइव, तो फिफ्टीन हो जाएगा, फिफ्टीन में से एट गए सेवन और ये टू बचा था तो टू सेवेंटी थ्री, तो two seventy three is equal to zero. तो ये आ गई हमारी इक्वेशन जो हमें चाहिए थी। चलो अब लास्ट पार्ट की तरफ चलते हैं।
तो ये है स्टूडेंट्स क्वेश्चन नंबर टू का fourth part. A train travels a distance of 480 kilometre, मतलब 480 किलोमीटर ट्रेन जो है वो ट्रेवल कर रही है, चल रही है एट अ यूनिफॉर्म स्पीड, एक खास स्पीड पर जो कि लगातार उसी स्पीड पे चल रही है। यूनिफॉर्म स्पीड का मतलब है लगातार एक ही स्पीड पर चलना। If the speed had been 8 kilometre per hour less, अगर उसकी स्पीड, ट्रेन की स्पीड 8 किलोमीटर पर आवर कम होती तो क्या होता, then it would have taken 3 hours more, तो उसे 3 घंटे ज़्यादा लग जाते सेम डिस्टेंस ट्रेवल करने के लिए। We need to find the speed of the train, हमें ट्रेन की स्पीड पता करनी है। एक बार फिर देख लो स्टूडेंट्स कि 480 किलोमीटर एक ट्रेन जो है वो चल रही है, वो चली ए से पॉइंट ए से पॉइंट बी तक। अगर उसने अपनी स्पीड कम कर ली होती, कितनी कम कर ली होती, 8 किलोमीटर पर आवर कम कर ली होती, यानी कि अगर मान लो वो, अ, 80 किलोमीटर पर आवर पे चल रही है तो वो अगर 72 किलोमीटर पर आवर पे चलती, 8 किलोमीटर कम, तो उसे कितना ज़्यादा टाइम लग जाता, 3 घंटे ज़्यादा लग जाते 480 किलोमीटर कवर करने के लिए। तो हमें उसकी स्पीड पता करनी है, तो इस क्वेश्चन को थोड़ा सा रफली समझ लें पहले। देखो हमें कहा गया है कि उसकी स्पीड है, मान लो उसकी स्पीड है एक्स किलोमीटर पर आवर, ये मान ली हमने स्पीड, और उसने डिस्टेंस ट्रेवल किया 480 किलोमीटर, तो टाइम कितना लगाया उसने, टाइम उसने लगाया डिस्टेंस ओवर स्पीड। अब सेकंड केस है कि अगर उसने अपनी स्पीड 8 किलोमीटर पर आवर कम कर ली होती तो भी उसने डिस्टेंस तो 480 किलोमीटर ही तय करना था, लेकिन तब उसका टाइम कितना लगता, तब उसका टाइम लगता 480 डिवाइडेड बाय एक्स माइनस एट। कैसे, देखो एक बार फिर समझ लो। मान लो ट्रेन की स्पीड है 80 किलोमीटर पर आवर, तो उसने अगर अपनी 8 किलोमीटर स्पीड घटाई है तो वो 72 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चलेगी। अगर स्पीड कम रहेगी तो ऑब्वियसली टाइम तो ज़्यादा लगेगा। तो ये जो टाइम है वो 80 माइनस आठ की तरह है, एक्स माइनस आठ। तो डिस्टेंस ओवर स्पीड, ये फॉर्मूले कहाँ से आए, देखो तुमको पता होगा कि स्पीड का फॉर्मूला क्या होता है, स्पीड होता है डिस्टेंस अपॉन टाइम। तो यहाँ पर अगर टाइम देखना हो तो टाइम आ जाता है डिस्टेंस ओवर स्पीड, ये स्पीड इधर आ जाएगी, टाइम इधर चला जाएगा, ये फॉर्मूला बन गया। तो ये टाइम जो है ये कम टाइम है और ये 3 घंटे ज़्यादा टाइम है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि 480 बटे एक्स में जब 3 घंटे जुड़ जाएंगे तब वो 480 बटे एक्स माइनस आठ बनेगा।
ये समझ में आ गया होगा स्टूडेंट्स, ये टाइम ज़्यादा है क्योंकि स्पीड कम है, उतना डिस्टेंस उसे ट्रैवल करना पड़ रहा है। स्पीड हो गई स्लो तो टाइम तो ज़्यादा लगेगा ही, और कितना ज़्यादा लगेगा ये हमें बता रखा है क्वेश्चन में, तीन घंटे ज़्यादा लगेगा। तो ये टाइम है कम टाइम, इसमें तीन घंटे जोड़ेंगे तब हमारे पास ये टाइम बनेगा। तो ये इक्वेशन बनेगी और इससे हम quadratic equation बना लेंगे। तो चलो क्वेश्चन देखते हैं अब हम किस तरह से represent करेंगे। हम कहेंगे let the speed of train is equal to x kilometre per hour. तो हम लिखेंगे डिस्टेंस ट्रेवल्ड, कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया, 480 किलोमीटर। डिस्टेंस ट्रेवल हो गया 480 किलोमीटर। तो टाइम टेकन कितना हुआ, therefore time taken is equal to distance over speed, और ये हो गए आवर्स, क्योंकि किलोमीटर्स और किलोमीटर पर आवर में चल रहा है काम। अब सेकंड केस क्या है कि न्यू स्पीड कितनी है, न्यू स्पीड है आठ किलोमीटर कम, eight x minus eight kilometre per hour. तो देयरफॉर न्यू टाइम कितना हो जाएगा, डिस्टेंस तो उतना ही चलना है, डिस्टेंस अपॉन स्पीड आवर्स। तो ये टाइम तीन घंटे कम है और ये टाइम तीन घंटे ज़्यादा है। तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन हमारे पास 480 अपॉन एक्स जो है वो कम टाइम ले रही है, तो इसमें जब हम प्लस थ्री करेंगे तो वो 480 अपॉन एक्स माइनस एट के बराबर टाइम बनेगा। तो इससे हमने अब क्या करना है, हमने अब इससे quadratic equation बनानी है। तो इस तरफ एक्स एलसीएम आ गया 480 plus three x upon x is equal to 480 upon x minus eight. यहाँ एक्स एलसीएम आ गया, एक्स थ्री से मल्टीप्लाई हो गया अपॉन एक्स। अब एक्स इस तरफ मल्टीप्लाई हो जाएगा, क्रॉस मल्टीप्लाई, और एक्स माइनस एट इधर आ जाएगा। तो 480 plus three x into x minus eight is equal to 480 into x. अब ये मल्टीप्लाई कर देंगे इसको, 480 इंटू एक्स Four eighty x plus four eighty into eight कितना हो जाएगा, मल्टीप्लाई करके देख लेते हैं। फोर एट्टी इंटू एट कितना आएगा, eight zero the zero, eight eight the sixty four, six आ गया कैरी ओवर, तो eight four the thirty two, thirty two में सिक्स जोड़े थर्टी एट, तो three eight four zero. Four eighty को एक्स से मल्टीप्लाई किया, फोर एट्टी को माइनस एट से, हाँ सॉरी ये माइनस आएगा स्टूडेंट्स, यहाँ पे माइनस आएगा, माइनस एट है। अब थ्री एक्स को इससे मल्टीप्लाई किया तो प्लस थ्री एक्स स्क्वायर, और फिर थ्री एक्स को एट से किया तो minus twenty four x is equal to four eighty x. तो अब इस फोर एट्टी एक्स को इस तरफ ले आते हैं, लेकिन देखो फोर एट्टी एक्स तो कैंसिल ही हो गया दोनों तरफ से, four eighty x four eighty x, जो बाकी बचा वो हमारी इक्वेशन है three x square minus twenty four x minus three eight four zero is equal to zero. अब थ्री से इस पूरे को डिवाइड किया जा सकता है, तो x square minus eight x minus, इसको थ्री से डिवाइड करो, कैसे पता चलेगा कि थ्री से डिवाइड हो सकता है? देखो थ्री प्लस एट कितना है, eleven, eleven plus four fifteen, तो फिफ्टीन डिजिट्स का सम किया हमने तो फिफ्टीन आ गया, फिफ्टीन थ्री के टेबल में आता है, तो ये नंबर थ्री से डिवाइड हो सकता है। तो इसे अगर हम थ्री से डिवाइड करेंगे, देखो थ्री से डिवाइड करें थ्री एट फोर ज़ीरो को रफ में, थ्री वन दा थ्री, एट उतरा तो थ्री टू दा सिक्स, फिर टू है तो फोर, थ्री एट दा ट्वेंटी फोर और एक जीरो और है, यानी one two eight zero is equal to zero. तो ये हमारी इक्वेशन बन गई। तो स्टूडेंट्स इस तरह से हमने एक्सरसाइज 4.1 कंप्लीट कर ली। अब हम अगली क्लास में अगली एक्सरसाइज के साथ मिलेंगे। तब तक best of luck, thank you.